नमस्कार, Haryana news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ साधना बत्रा। बुलेटिन की शुरुआत बड़ी जानकारी के साथ कर लेते हैं। आपको बताएं कि क्या कुछ बड़ी खबर है। देश में 24 घंटों में 3.17 लाख नए कोरोना केस सामने आए हैं। एक दिन में चार सौ इक्यानवे लोगों की मौत भी हो चुकी है, यानी कि देश में 19 लाख से ज्यादा एक्टिव कोरोना केस भी हैं अभी तक। अब तक ओमिक्रोन के 9,287 मामले दर्ज भी किए गए हैं। तो पूरे देश में कोरोना का कहर लगातार जारी है, तो हालात गंभीर होते जा रहे हैं क्योंकि मामले लगातार बढ़ रहे हैं। चार सौ इक्यानवे लोगों की मौत भी हो चुकी है। देश में 19 लाख से ज्यादा एक्टिव कोरोना केस है। देश में 24 घंटों में 3.17 लाख नए कोरोना केस आए हैं। तो आपको बताएं कि 3,17,000 के पार ये आंकड़ा अगर पहुंचा है तो जाहिर सी बात है कि आपके लिए चिंता का विषय तो है ही, साथ ही सरकार के लिए भी चिंता का विषय है। इसलिए आप सभी से यही अपील है कि चिंता नहीं करें, चिंतन जरूर करें, क्योंकि यहां जिस तरीके से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, हालात और ज्यादा बेकाबू ना हो, इसके लिए सावधानी जरूर बरतें। एक दिन में चार सौ इक्यानवे लोगों की मौत हो गई है। आपको बताएं कि लगातार जिस तरीके से मामले बढ़ रहे हैं, परिस्थिति और ज्यादा गंभीर ना हो, इसके लिए सावधानी जरूर बरतें। और वहीं इस खबर पर ज्यादा जानकारी देने के लिए मेरे सहयोगी न्यूज रूम से करण खुराना मेरे साथ जुड़ गए हैं। करण, जिस तरीके से मामले बढ़ रहे हैं, 3 लाख के करीब अगर मामले आए हैं, तो हमें क्या कदम उठाने चाहिए कि हम इन मामलों को कम भी करवा सकें और साथ ही सावधानी के रूप में क्या हमें करना चाहिए?
जी, जैसे कि एक्सपर्ट्स लगातार चेता रहे थे, लगातार चेतावनी दे रहे थे कि फरवरी और जनवरी के बीच से जो है तीन से चार लाख मामले आ सकते हैं और तीन लाख का आंकड़ा जो है वो पार कर गया है।
हम्म, बिल्कुल,
तीन लाख सत्रह हजार मामले आए चौबीस घंटे में और इससे पहले जो है आठ महीने बाद जो ये मामले देखे गए इतने रिकॉर्ड तो, और इससे पहले दूसरी लहर में इतने मामले आए थे और केवल तीसरी लहर में तेईस दिन में, तेईस दिन लगे तीन लाख पार होने में केस, तेईस दिन में जो है तीन लाख के पार केस आ गए, जबकि दूसरी लहर में इससे ज्यादा दिन लगे थे तीन लाख का आंकड़ा पार होने में।
हम्म, बिल्कुल, हम्म, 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 हम्म,
और जो, जो स्थिति है वो काफी चिंताजनक बनी हुई है और लगातार जो है वैक्सीनेशन भी तेज किया जा रहा है। जबकि हरियाणा की बात करूं तो हर-, हरियाणा में जो है हालात फिलहाल स्थिर बने हुए हैं, आठ से नौ हजार जो है केसेस आ रहे हैं, लेकिन वैक्सीनेशन को एक जो हथियार माना जा रहा है उसको जो है वैक्सीनेशन कहीं ना कहीं तेज कर दिया गया है और लापरवाही, वो लापरवाही कहीं ना कहीं जारी है।
हम्म,
हालांकि पाबंदियां तमाम तरह की जो है राज्य सरकारों ने ला-, जारी कर रखी है, लागू कर रखी है, लेकिन उस तरीके से जो है आम लोग है वो पालना करते हुए नजर नहीं आ रहे। जमीनी स्तर पर देखिए तो बाजारों में भीड़ नजर आएगी।
हम्म,
हालांकि बाकी दुनिया की बात करूं तो दुनिया ने भी, अ, तरह-तरह की पाबंदियां लगा रखी है, लेकिन जो है जैसे कि एक्सपर्ट्स बता रहे हैं कि ये जो ओमिक्रोन वेरिएंट है जिसकी वजह से तीसरी लहर आई है वो डेल्टा के मुकाबले कम खतरनाक है।
हम्म। हम्म।
हालांकि इसका जो फैलने की क्षमता या फैलाव है वो तेजी से फैल रहा है, लेकिन जो खतरनाक है वो उससे कम है, यानी कि मृत्यु दर कम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर भारत की बात करूं तो भारत में केवल जीरो दशमलव दो फीसदी जो है इसकी मृत्यु दर है, यानी कि एक हजार में से केवल दो मौतें हो रही है, जबकि दूसरी लहर में जीरो दशमलव सात फीसदी जो है मृत्यु दर थी, यानी कि हजार में से सात मौतें हो रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मृत्यु दर इसमें कम है, इसलिए जो है लोग हल्के में ले रहे हैं। इसके लक्षण कम ज्यादा खतरनाक नहीं है, क्योंकि आप दूसरी लहर में देखेगी ऑक्सीजन की कमी हो गई थी, इतने लोगों ने जो अपनी जान गंवाई थी।
हम्म। हम्म।
तो इस ये वजह भी हो सकती है कि लोग इसको जो है ज्यादा सीरियसली ले नहीं रहे ओमिक्रोन वेरिएंट को।
हम्म।
और स्पेन की बात करूं तो स्पेन में स्पेन ने तो इसको जो है सामान्य फ्लू घोषित कर दिया है।
हम्म।
तो जैसा कि दुनिया जैसा कि ओमिक्रोन के लक्षण है तो ज्यादा सीरियसली ले नहीं रहे, जिसके चलते जो है आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसी बीच आईसीएमआर की भी ताजा रिपोर्ट आई है, उसने आईसीएमआर के मुताबिक 11 मार्च के बाद ये कहीं ना कहीं तीसरी लहर है वो खत्म होने की कगार पे हो जाएगी, क्योंकि 11 मार्च के बाद जो नए मामले हैं भारत में वो आने के वो आने बंद हो जाएंगे।
हम्म।
तो लगातार ऐसी रिपोर्ट भी आ रही है, लेकिन जो डब्ल्यू एच ओ लगातार चेतावनी दे रहा है कि इसको हल्के में ना ले और लापरवाही ना बरते।
हम्म। हम्म।
अगर लापरवाही बरतेंगे तो कहीं ना कहीं नया वेरिएंट आ सकता है।
हम्म।
लापरवाही ना बरते, कम से कम फरवरी और मार्च के महीने तक तो सावधानी बरते ताकि ये वेरिएंट खत्म हो तो दुनिया जो है वापसी बिना मास्क के, बिना सोशल डिस्टेंसिंग के वापसी जो है पुराने दौर में जो है वैसे गुजर गुजार पाएगी और जीवन गुजर गुजर बसर कर पाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं तो अगर हम सावधानी नहीं बरतेंगे, लापरवाही जारी रहेगी तो कहीं ना कहीं अगर ओमिक्रोन नहीं दूसरा वेरिएंट आएगा तो वो ज्यादा खतरनाक हो सकता है ओमिक्रोन वेरिएंट से, वो भारी पड़ेगा।
हम्म। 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 करण, इस बीच बड़ा सवाल ये उठता है कि अगर इतने ज्यादा मामले बढ़ रहे हैं तो हालात तो कहीं ना कहीं दूसरी लहर के बराबर तो पहुंच ही गए हैं, और ऐसे में अगर हम खुद सावधानी नहीं बरतेंगे, हालांकि सरकार ने तमाम गाइडलाइंस भी दी हैं और ये भी अपील की जा रही है कि अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं करवाया है तो वैक्सीनेशन जरूर करवा ले, लेकिन बावजूद उसके सवाल ये उठता है कि जो लक्ष्य हमारा वैक्सीनेशन तक पहुंचना चाहिए क्या वो वहां तक पहुंचा? क्योंकि आज भी लोग ऐसे हैं जो भ्रम में हैं कि हमें वैक्सीनेशन करवाना ही नहीं है।
देखिए, वैक्सीनेशन की बात करें तो वैक्सीनेशन को लेकर सरकार ने जो है काफी तेजी से प्रयास कर रही है और लगातार रिकॉर्ड तौर वैक्सीनेशन नए नए आयाम छू रही है, लेकिन कुछ जो है जो जो वैक्सीनेशन वैक्सीन नहीं करवा रहे वो भ्रम में जी रहे कि वैक्सीन से या मौत हो जाएगी या तरह तरह की बीमारी हो जाएगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ऐसे ऐसे लो, ऐसे लोगों के खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट ने खुद चिंता जताई थी, जिसमें फिर केंद्र सरकार ने जो है सुप्रीम कोर्ट को जवाब दिया था कि किसी को भी वैक्सीन लगाने के लिए हम मजबूर नहीं कर सकते।
हम्म।
ये वैक्सीन लगवाने के ऊपर डिपेंड करता है कि वो वैक्सीन लगवाए या ना लगवाए, मजबूर नहीं किया जा सकता किसी को वैक्सीन लगवाने के लिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो इस वजह से ये भी है कि लोग वैक्सीन लगाने से बच रहे हैं और कहीं ना कहीं उन लोगों की वजह से जो है कोरोना का फैलाव जो है बढ़ रहा है लगातार और लापरवाही भी बरत रहे, क्योंकि जो लोग दो डोज भी लगा चुके हैं, कहीं ना कहीं ओमिक्रोन जो वेरिएंट है दो डोज वालों पर भी कहीं वो वो लोग भी संक्रमित हो रहे हैं, इसलिए बूस्टर डोज की भी जो है व्यवस्था की गई है। बूस्टर डोज जो है कोरोना फ्रंटलाइन वॉरियर्स और डॉक्टर्स को लगाई जा रही है। तो कहीं ना कहीं वैक्सीनेशन को लेकर सरकार की तरफ से पूरी कोशिश है, जैसे कि 15 से 18 साल के जो किशोरों को जो है 50 फीसदी एक टीका लगा चुका है, 50 फीसदी किशोरों को एक एक टीका लग चुका है। तो वैक्सीनेशन को लेकर किसी तरह की कोताही नहीं बरती जा रही। लगातार जो है मोदी सरकार ने मीटिंग भी की थी कि वैक्सीनेशन को तेज किया जाए। तीसरी लहर जब मुहाने पर थी, जब तीसरी लहर आई भी नहीं थी, तभी उससे पहले ही जो है एक्सपर्ट चेतावनी दे रहे थे। तो लगातार मोदी सरकार मीटिंग कर रही थी कि वैक्सीनेशन को तेज करना होगा, क्योंकि तीसरी लहर की चेतावनी जब दी गई थी और टेस्टिंग को भी तेज करने को लेकर और लगातार अभी भी मीटिंग जारी है, अभी भी अभी भी लगातार मोदी सरकार मीटिंग कर रही है कि कोताही ना बरते, तरह तरह की पाबंदियां जो है जहां पर केसेस ज्यादा आ रहे हैं जिस राज्यों में, उधर पाबंदियां लगाई भी जा रही है और राज्य सरकारों के ऊपर पूरा छोड़ रखा है खुले तौर से कि वो किसी भी तरीके से जो कोरोना के आंकड़े बढ़ रहे हैं जिस भी राज्य में, उस पर चाहे पाबंदियों से ब्रेक लगाए या वैक्सीनेशन से ब्रेक लगाए, तो उनको उनके ऊपर डिपेंड छोड़ रखा है कि वो उनको जो है कोरोना पर ब्रेक लगाना होगा।
हम्म करण, इस बीच एक सवाल ये भी उठ रहा है कि अगर यहाँ केंद्र सरकार ने साफ तौर पर कहा था कि अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं करवाया तो करवा ले, लेकिन इस बीच आपने जिस तरीके से बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर वैक्सीनेशन पर जोर तो दिया जाए लेकिन आप जबरदस्ती नहीं कर सकते किसी के साथ। अगर आप ये कह रहे हैं कि जबरदस्ती नहीं कर सकते तो फिर तो कई परसेंट लोग ऐसे भी होंगे जो वैक्सीनेशन करवाना ही नहीं चाहेंगे, वो तो साफ तौर पर यही कह देंगे कि हमारे साथ जबरदस्ती की जा रही है।
देखिए, जैसा कि केंद्र सरकार ने जवाब दिया था सुप्रीम कोर्ट में कि किसी को वैक्सीनेशन के लिए जबरदस्ती जबरदस्ती नहीं कर सकते, लेकिन तमाम तरह के ऐसे नियम लागू करने पड़ेंगे जैसे कि हरियाणा सरकार ने किया था कि मार्केट बाजारों में या ट्रैवल जो है वैक्सीनेशन के बिना अनिवार्य बाहर निकलना जो है अनिवार्य नहीं किया था, अनिवार्य कर दिया था। इस तरह के जो है नियम लागू करने पड़ेगी, जिसने वैक्सीन नहीं लगवाई वो बाहर ना निकल पाए या ट्रैवल ना कर पाए, या दुकानों को इस तरह के जो है नियम, दुकानों में भी इस तरह के नियम लागू करने पड़ेंगे कि अगर कोई जिस बंदे ने, जिस इंसान ने वैक्सीन नहीं लगवा रखी, जिस व्यक्ति ने वैक्सीन नहीं लगवा रखी, उसको सामान नहीं दिया जाए। तो इसी तरीके से कहीं ना कहीं जागरूकता फैलेगी और वैक्सीन लगवाने को मजबूर हो गए, क्योंकि कहीं ना कहीं भ्रम फैल रहा है व्हाट्सएप के जरिए, कहीं ना कहीं या सोशल मीडिया के जरिए भ्रम, फेक न्यूज फैलाई जाती है, उसको लेकर जो है गांव में जो है कई तरह के भ्रम फैल जाते हैं और वैक्सीनेशन से लोग बच रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ट्रैवल को लेकर तो, इंटरनेशनल ट्रैवल को लेकर तो इस तरह की सख्त पाबंदियां है कि जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज नहीं ले रखी वो ट्रैवल नहीं कर पा रहे। तो हमें निचले स्तर पर भी इस तरह के नियम लागू करने पड़ेंगे, दुकानदारों के लिए नियम बनाने पड़ेगी कि जो जिस व्यक्ति ने दोनों डोज नहीं लगवा रखी वैक्सीनेशन की, उनको सामान ना दे, जैसे हरियाणा सरकार ने लागू कर रखा है।
हम्म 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 हम्म
स्कूलों में एंट्री जो है बंद करनी पड़ेगी जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई, तो तरह तरह के नियम लागू करने पड़ेंगे, तो मजबूरन कहीं ना कहीं व्यक्ति लगवाएगा ही वैक्सीन।
हम्म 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 तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो सरकार द्वारा मजबूर कर दिया गया है कि आपको वैक्सीन लगवानी ही पड़ेगी। चलिए करण, बहुत शुक्रिया जानकारी देने के लिए।